कद गना नहीं है कि कट आज आप को बनाना सिखाएंगे इसके लिए क्या करें चाहिए इसके लिए हमें चाहिए करेंगे कैसे बनाना है तो ये मैदा और शुकर की सें फोंटिटी लेनी है तो सबसे पहले क्या करें ये मेदा ले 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 ये 5 चमच मैदा ले रहा हूं है कि कि साथ में 5 चम्मचarda टालें इसके इस्के इलावा दो चम्मच में डालेंगे लिया और प्वावडर और साथ में एक चम्मच हम डालेंगे इसमें Paking Powder को एक साथ जान लेना है ताक ये सब एक साथ चीतर feelings när होहाँ अब चाहिए तो इसमें ज्यादा कूल पाउडर गजी इस्तेमाल कर सकते हैं आपका अखे जो है तो ज्यादा소리 और मंख केक जो ऐए उसमें ज्यादा कूल का फ्लेवर रहेगा और आप चाहिए तो इसको कमधी कर सकती यह हमारे त्राइ इंग्रीटिटिस के अंतर आगे अब हम इसको मिक्स कर लेते हैं इसको अब हमें लेना है लगबद आदा का धूद्ध दे ले ले आप और इसमें डालें के हम दो चम मच्टेप आप चाहें तो बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं कर साथ में डाला दें एक चुपकी नमक और कुछ अ डाले बेनील आयसेंस की और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लें ताकि दूद में अच्छी तरह से वनीला एसेंस का फ्लेवर आ जाए और इसको एकी डारेक्शन में घुमाते हुए एक एक चम्मच करते हैं जो हमारे ट्राइ इंग्रीडियेंट है इनको मिक्स करना है अए यह हमें तब तक करना है जब तक कि यह जो बेटर है हमारा यह टिकcióं घू पर नहां जाए तो यह बेटर हमारा त्यार हो गया यह कंसिस्टेंसी हमें चाहिए थी अब यह हमारे पास दो मग है इसमें इसको लगवद आदा या आदा सी थोड़ा जाना भरना है और इसके बाद थोड़ा सा इसको हम टैप करेंगे ताकि यह जो बैटर है अच्छी तरह से बैठ जाए और अब यह मग को अंडालेंगे माइक्रोड के अंदर हाई पावर पे दो मिनिट के लिए और आपका केक त्यार हो जाएगा इंस्टेंट वांग केक तो दो मिनिट हो गए है और हमारा इंस्टेंट मत के तैयार है देखिए अल्मूस्ट डबल क्वंटिटी हो गए है ताफी स्पॉंजी है तो तैयार है आपका इंस्टेंट मग की ज़रूर रहे की जाएगे जाएगे